दोस्तों, आपने हॉस्पिटल के अंदर या इंटरनेट पर या टीवी पर oxygen plant देखे होंगे जिनमें मशीनें लगी होती हैं ऑक्सीजन बनाने के लिए। लेकिन मध्यप्रदेश के अंदर कई ऐसे oxygen plant हैं दोस्तों जिनमें मशीनों की आवश्यकता ही नहीं। जी हाँ, बिल्कुल। और ये ऑक्सीजन का निर्माण भी कर रहे होंगे। और आखिर ये जो पूरा अजूबा है ये किसने किया है ये हम आपको बताएंगे इस video में। और इस अजूबे के लिए जल्द ही उनको Nobel Prize या Bharat Ratna से सम्मानित किया जा सकता है। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं saral talk. सभी से एक ही अपील है, इस आवाज को सब्सक्राइब कीजिए और इसे हर जगह शेयर कीजिए। दोस्तों, मध्यप्रदेश के अंदर कई जिलों में इस समय ऐसे oxygen plant दिखाई दे रहे हैं जहां पर मशीनें ही नहीं है, केवल चबूतरा बना हुआ है। मशीन की वहां पर आवश्यकता सरकार को महसूस ही नहीं हुई। सोचिए आप, मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी घोषणा कर चुके, कई जगह आकर के बोल चुके कि यहां पर oxygen plant बनेगा, लेकिन बिल्डिंग तैयार हो गई, मशीनें नहीं आई। शायद इसलिए नहीं आई होंगी कि उस चबूतरे के दोनों तरफ खुला हुआ है, खुले में हवा आएगी, वहीं से हवा का निर्माण होगा और उसकी जो खिड़कियां हैं वहां से बाहर निकलेगी, वो हवा सीधे हॉस्पिटल को सप्लाई कर दी जाएगी। इसीलिए शायद वहां पर मशीन नहीं लगाई गई है। और इस प्रकार की रिसर्च, इस प्रकार के कार्य के लिए शायद मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी को Bharat Ratna या Nobel Prize मिल ही जाएगा, क्योंकि इस प्रकार की रिसर्च हर कोई नहीं कर सकता, मध्यप्रदेश में ही हो सकती है। तभी कहते हैं मध्यप्रदेश अजब है और गजब है। सोचिए आप, corona की दूसरी लहर के दृश्य अगर आप फ्लैशबैक में जाके महसूस करेंगे तो टीवी पर आपने देखे होंगे, हर किसी के घर में किसी न किसी रिश्तेदार या कोई ना कोई परिचित के यहाँ कुछ ना कुछ परेशान हुआ होगा corona की लहर में, किसी ना किसी की जान गई होगी। अब जब corona के आंकड़े कम हो गए तो क्या मध्यप्रदेश की सरकार इतनी आलसी हो गई कि इन ऑक्सीजन प्लांट्स पर ध्यान ही नहीं दे रही है? हम बात करें होशंगाबाद जिले की, गुना जिले की, indore के कुछ हॉस्पिटल्स की, तो यहां पर oxygen plant बनकर तैयार नहीं हुए हैं। होशंगाबाद में तो खुद प्रभुराम चौधरी गए, उन्होंने कहा पंद्रह दिन में बनके तैयार हो जाएगा। सोचिए, चबूतरा बन गया है, बस चबूतरा इंतजार कर रहा है कि प्रभुराम चौधरी आएंगे, अपने हाथों से मशीन लगाएंगे, लेकिन शायद वो दिन ना आए क्योंकि अब आंकड़े जो कम हो गए हैं। हाँ, तीसरी लहर, लहर आएगी और परेशानी जब सामने आएगी तब तुरंत एसी कमरे से बैठ करके video कॉन्फ्रेंसिंग होगी। वहां पर चेहरे के भाव इस तरीके से रखेंगे मंत्री, मुख्यमंत्री कि जैसे कितने चिंतित हैं, तुरंत आदेश देंगे कि तुरंत कल तक oxygen plant तैयार हो जाना चाहिए। इस प्रकार की कार्यशैली में शायद उनको मजा भी आता है कि देखिए हम वीरों की भांति लड़े, लेकिन अब जब समय है तब हम इसको तैयार नहीं करवाएंगे। अब तो आंकड़े कम हो गए ना, अब क्या दिक्कत है, फालतू में पैसा वेस्ट होगा, शायद इस प्रकार के लिए वजह से नहीं बना रहे हो। लेकिन ये सवाल उठता है, क्या तीसरी लहर जब मध्यप्रदेश भुगतेगा तभी ये oxygen plant तैयार होंगे, या फिर सरकार फिर से पूर्व की तरह हो गई है, जैसे पहली लहर कम हो गई थी तो सरकार ने ध्यान नहीं दिया और जनता को दूसरी लहर का सामना करना पड़ा। फिर टीवी पर वही दृश्य चलते हैं, जनता सहयोग करे सहयोग करे। जब जनता सहयोग करके आंकड़ों को कम करवा देती है तो मंत्री, नेता सब अपने राजनीतिक गलियारों में चले जाते हैं, चाय नाश्ता चलता है, रोटी खाना चलता है, लेकिन इस पर कोई ध्यान नहीं देता। दोस्तों, इस video पर आपकी क्या राय है? क्या इसके लिए Nobel Prize और जो भारत रत्न है वो मिलना चाहिए स्वास्थ्य मंत्री प्रभुराम चौधरी और मुख्यमंत्री जी को, या इस पूरी video पर आप क्या सोचते हैं कमेंट में जरूर बताइए। सरकार क्या चिंतित है ऑक्सीजन प्लांट्स को लेकर के या फिर नहीं है? चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, video को हर जगह शेयर कीजिए। अगले video में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।